नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel Share Market Analysis में। दोस्तों बात करूंगा Tata Motors के शेयर के बारे में। इस स्टॉक पे काफी सारी क्वेरीज आती हुई दिख रही हैं एंड काफी बड़ी करेक्शन भी आज आप सभी को देखने को मिल रही है। हालांकि मार्केट अच्छे रिकवरी दिखाती हुई दिख रही है, जिसका मेन पार्टिसिपेशन जो आ रहा है वो IT stock से आता हुआ दिख रहा है आप सभी को। अगर आप छोटे से लेके बड़े IT stock तक देखेंगे तो सबके सब कहीं ना कहीं शानदार रिकवरी दिखा रहे हैं एंड शानदार तेजी में लौटते हुए वापस दिख रहे हैं। मैं बात करूंगा Tata Motors के शेयर को लेकर। इस स्टॉक में काफी बड़ी करेक्शन देखी है आप सभी ने, लगभग 480, 485 तक स्टॉक ऊपर में गया था एंड वहीं से करेक्ट होता हुआ दिख रहा है। <clears throat> एंड जो लोग मेरे चैनल के साथ रेगुलरली अपडेटेड रहते हैं, जुड़े हैं, उन सबको याद होगा इस स्टॉक में मैंने एग्जैक्टली इन्हीं लेवल्स के अराउंड बाइंग की रिकमेंडेशन दी थी। हालांकि 420 से चल रही थी, लेकिन जब 444 रुपीस के ऊपर का ब्रेकआउट हुआ था तो मैंने आपको इसमें 460 एंड देन 480 तक के लेवल्स भी दिए थे। स्टॉक जिस दिन 480 के ऊपर ट्रेड कर रहा था मैंने आपसे कहा था अब प्रॉफिट बुक करना चाहिए एंड 505 के ऊपर का अगर लेवल निकलता है तब दोबारा एंट्री लेनी चाहिए, फ्रेश हाइज लगते हुए दिखेंगे। लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ, स्टॉक नीचे आता हुआ दिख रहा है। सवाल ये उठता है अब क्या करना चाहिए, तो इसी के बारे में बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को आगे बढ़ाता हूं, लेकिन उससे पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है यार, जो लोग चैनल पे पहली बार आए हो प्लीज इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा दीजिए ताकि मार्केट से रिलेटेड हर खबर आप तक पहुंचे सबसे पहले। एंड गाइस ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगे तो प्लीज यार इसको लाइक भी कर देना। <clears throat> अगर Tata Motors की बात करें तो अभी तक का हाल तो ऐसा दिख रहा है कि स्टॉक लगभग 2% नीचे है, 2.5%, 447 के लेवल्स पे ट्रेड करता हुआ दिख रहा है। 1.2 करोड़ शेयर्स ट्रेड हो गए हैं एंड 1.5 करोड़ शेयर्स का एवरेज वॉल्यूम है, यानी कि ऑलमोस्ट आप कह सकते हैं जितने एवरेज वॉल्यूम उतने ट्रेड हो चुके हैं। एंड अभी बारह बज के चवालीस मिनट का समय हो रहा है जब ये वीडियो शूट कर रहा हूं मैं, यानी कि आप कह सकते हैं लगभग अभी पूरा सेकंड हाफ पड़ा हुआ है, तो वॉल्यूम्स ट्रेड हो रहे हैं आज अच्छे खासे वॉल्यूम्स के साथ गिरावट देखने को मिल रही है। स्टॉक अपने सपोर्ट्स के पास पहुंचता हुआ दिखाए तो सबसे पहले तो जिसके पास पोजीशन है वो पैनिक ना करे। आपको मैं एक लेवल दे रहा हूं, छोटा सा है बिल्कुल, 447 पे ट्रेड कर रहा है, 442 टू 440 का लेवल निकल के आ रहा है स्क्रीन पे। इन केस अगर 440 के नीचे निकलता है तो मैं आपको बताऊं ये स्टॉक 428 तक विजिट करता हुआ दिख सकता है, 430 टू 428 तक, ठीक है। जिसके पास डिलीवरी है वो अगर कह रहा है यार 440 से 428 कितनी दूर है, लाओ उतना और सपोर्ट ले लेता हूं, तो अगर वो 428 तक रुकता है तो उसे एवरेज जरूर करना चाहिए अगर डिलीवरी में खरीदा है तो आपने। अगर आपकी एफएनओ में आ, कहीं ना कहीं ट्रेडिंग है, पोजीशन है, तो मेरे हिसाब से कहीं ना कहीं 442 रुपीज़ का क्लोजिंग बेसिस पे एक स्ट्रिक्ट एसएल रखिए, उसके नीचे निकल जाइए। लेकिन अगर आप डिलीवरी में लेके बैठे हैं तो पहले तो आपको अगर काटना ही है तो 440 पे ही काट देना, अदरवाइज रुकते हैं आप सेकंड सपोर्ट के लिए जो कि 428 के पास है, तो आप 440 पे जरूर एवरेज करें, एक्यूमुलेट करें अपने स्टॉक को एंड स्टॉक में बने रहें। स्टॉक कंटिन्यू भाग रहा है 382 रुपीज से 480 फोर एटी और फोर नाइन्टी तक स्टॉक ऊपर में आया कंटिन्यू हायर हाइज लगा के। एंड यहाँ पे आपको एक रिकवरी कहीं ना कहीं गिरावट देखने को मिल रही है, रिवर्सल देखने को मिल रहा है, जो कि पहला सपोर्ट 440 के अराउंड आ रहा है, मैंने आपके साथ जो कि शेयर करा अभी अभी। बाकी ओवरऑल देखा जाए तो इस स्टॉक में 440 रुपीस का लेवल टूटना नहीं चाहिए, और टूटता है तो टूट 428 तक आएगा एंड उसके बाद 410। ओवरऑल अगर मेरा व्यू पूछें आप थोड़ा लॉन्ग टर्म के हिसाब से, तो मैं आपसे यही कहूँगा कि होल्ड करिए इस स्टॉक को। नीचे आ रहा है 428, थर्टी के आसपास, वहाँ पे और खरीदने के मौके होंगे। एंड ओवरऑल इस स्टॉक को लेकर मेरा ऐसा मानना है कि आने वाले एक से डेढ़ साल में आपको इजीली 550 टू 600 के लेवल्स इजीली दिखा सकता है। बेस्ट ईवी प्ले चल रहा है, कंपनी कंटिन्यू अपने टारगेट्स इंक्रीज कर रही है ईवीज की सेल्स को लेकर। एंड कहीं ना कहीं आप ये बोल सकते हैं कि ये एक हर ब्रोकरेज लिस्ट में है एंड सबके टारगेट जो अराउंड 550 टू 600 के ही हैं। तो डेफिनेटली ये स्टॉक आगे चल के अच्छा करता हुआ दिखेगा। एंड जब स्टॉक भागता है तो बहुत तेज भागता है, तो निश्चिंत होकर बने रहें इस स्टॉक में। एंड जिसके पास पोजीशन है मैंने आपको राय दे दी है ऑलरेडी। अब कुछ चीजें इस स्टॉक के बारे में मैं आपको बताना चाहूंगा। कंपनी ने जो क्वार्टरली रिजल्ट्स पेश करे थे वहाँ काफी बड़ा लॉस करा था, लेकिन कंपनी की गाइडेंस बहुत तंगड़ी थी, बहुत अच्छी थी, जिसके बाद स्टॉक गिरा ही नहीं, इनफैक्ट भागता दिखा। कंपनी कह रही है ये हमारा वर्स्ट है एंड कंपनी हर बार ऐसे ही कह देती है। तो नेक्स्ट क्वार्टर देखते हैं रिजल्ट्स कैसे आते हैं। कंपनी का मानना था कि जेएलआर की कहीं ना कहीं हैवी बुकिंग है, तो वो सब देखते हैं आप क्वार्टरली रिजल्ट्स कैसे आएंगे। बाकी लॉन्ग टर्म के हिसाब से बने रहना चाहिए आपको। और शॉर्ट टर्म में अगर आप ट्रेडिंग पोजीशन ले रहे हैं तो मैंने आपको 440 का एसएल दिया है। अगर आपकी डिलीवरी में पोजिशनल व्यू है तो 428, 425 का एसएल रखें, 440, 435 के अराउंड एवरेज करें स्टॉक को, 425 के एसएल के साथ होल्ड करें, 460, 480 दोबारा ये स्टॉक दिखाएगा। तो ये मेरी वीडियो टाटा मोटर्स के स्टॉक को लेकर, होप आपको समझ में आई होगी। Thank you so much for watching this video, have a great day guys.